प्यारे बच्चों, कल हमने पौन दूतिका का पहला पद अध्यान किये, आज जो है पौन दूतिका का अगला पद अध्यान करेंगे, आप दूतिका को अध्यान करेंगे और किताब अपने सामने निकाल लिजिये, किताब निकाल करके अपना पत जो है ध्यान से देखिए, पॉन्दूतिका यह पॉन्दूतिका जो है अरुद्या सिंग उपाद्या हरियोत के कम हाकाब्य है प्रिप्रवाज का यह अंसर अवतरित है बैठी खिन्ना यक दिवस्वे मेरे त्यारे नव जलस्ते कंज से नेत्रवाले जाके आये नमधवन्ते और नभेजा संदेशा मैं रोरो के प्रिविरह से बावली हो रही हूँ जाके मेरी सब दुख था स्याम को सुना दे जोही मेरा भवन्तर्तू अलप आगे बढ़ेगी शोबा वाली सुखद कितनी मन्ज कुंजे मिलेंगी प्यारी छाया म्रिजुल स्वर्ते मोह लेंगी तुझे वे तो भी मेरा दुख लख वहाँ जान विस्त्राम लेना थोड़ा आगे सरसरो का धाम सत्पुष्प वाला अच्छे अच्छे बहुत दुख लपावान सौंदर्य शाली त्यारा विरिंदा विपिन मन को मुग्द कारी मिलेगा आना जाना इस विपिन से मुहमाना न होना श्रीमती रादिका जो है प्यारी पवंदूतिका से स्री कृष्ण के लिए संदेश विजवाती हैं विरहरी रादिका करकी हैं कि मेरे प्यारे नौ जलत से ए प्यारी पवंदूतिका मेरे प्यातम नौ जलत से कंझ से नेत्र वाले अबलाब नौ बादल से कजरारे नेत्रों वाले सुंदर नेत्रों वाले हैं जाके आये न मदवन से वे जबते गोकुल से मदवन मत्वा गए हैं और न भेजा संदेशा न आये और न कोई संदेशा ही उन्होंने भेजा मैं प्रितम स्रीक्रिष्ण के विरा में विरारी राधिका जो है रो रो के बावनी हो गई हूँ पागल हो गई हूँ जाके मेरी सब दुख कथा एप अधूति का मेरी दुख भरी कथा जो है स्याम को तु सुना दे श्रीक्रिष्ण को सुना देना करती हैं कि जैसे ही मेरा भवन कर तो ए पवंदूति का जैसे ही मेरा भवन छोड़कर तु अल्प आगे बढ़ेगी तु थोड़ा आगे बढ़ेगी तुम्हें सोभा वाली सुप्रदान करने वाली सुन्दर सुन्दर लठाएं मिलेंगी वा सुन्दर लठाएं जो है प्यारी छाया उनकी प्यारी छाया भी तुम्हें मिलेगी वे प्यारी छाया और अपने मृदुल स्वर से मोह लेंगी तुझे वे तुझे वे अपने अंदर जो है आकरसित कर लेंगी तो भी मेरा दुख लख तो भी मेरे दुखों को लख करके ध्यान में रख कर वहाँ जाना नो विस्राम करना वहाँ जाना जरूर लेकिन वहाँ विस्राम मत करना थोड़ा आगे सरस्रव का धाम सत्कुष्प वाला और जैसे तुम थोड़ा आगे बढ़ोगी तो सरत रवका, रत से युक्त ध्वनी उत्पन करने वाली सत्कुष्प वाला, अच्छे फूलों वाला धाम मिलेगा, अस्थान मिलेगा, अच्छे अच्छे भाउद्रों, उस अस्थान पे बहुती अच्छे अच्छे ब्रिच मिलेंगे, लतावान सुंदर साली, और सुंद सुन्दर लताएं मिलेंगी प्यारा व्रिंदा विपिन मन को और वहां प्यारा व्रिंदा बन भी मिलेगा मन को मुख्ध कारी जो मन को मुख्ध कर लेने वाला होगा उत प्यारे व्रिंदा बन में आना जाना लेकिन मुह माना न होना वहाँ उसे देख करके मोहित न होना आपर सेथ न होना इस प्रकार से फ्रीमती राधिका जो है प्यारी पहुंदूती का शे कहती है कि जाते जाते अगर पथ में कलांत कोई दिखावे तो जाके सन निकट उसकी कलांतियों को मिटाना जाते जाते अगर पथ में कलांत कोई दिखावे तो जाके सन निकट उसकी कलांतियों को मिटाना दीरे धीरे परत करके गात उत्ताप खोना सद गंधों से स्रमित जन को हर सितों सा बनाना त्रिमती राधिका जो है प्यारी पवंदूतिका पर करती हैं कि जाते जाते राश्टे में जाते जाते अगर कोई कलांत दिखावे अगर कोई दुखी व्यक्स दिखाई दे तो जा सन निकट, हे प्यारी पवंदूतिका उसके सन निकट जाना, उसके समीप जाना और उसके क्लांतियों को मिटाना क्लांतियों मतलब उसके दुखों को उसके ठकावट को दूर कर देना मिटा देना धीरे धीरे परस करके ए प्यारी पवंदू थी क्या उस व्यक्ति के उस क्लांत व्यक्ति के गात को गात मतलब सरीर उसके गात को, सरीर को असपर्स करके उत्ताप खोना, उसके कश्टों को दूर कर देना, सदगंदों से स्रमित जन को हरसितों सा बनाना और अपने सदगंदों से, अच्छे छे सुगंद से स्रमित जन को ठके हुए लोगों को हरसितों सा बनाना, हरसित कर देना, उन्हें खुशियां प्रदान कर देना, उन्हें खुश कर देना इस ककार जो है, स्रीमती रादिका पौंदूतिका से अपनी बातें जो है, अपने संदेश को जो है, स्रीक्रिष्ण के पास पहुचाने का प्रयत्न करती हैं आज तक हम लोग यतना ही अध्यान किये, और इसके बाद जो है, इसका काब्डेगत सौंदर इसके हैं, कि स्रीमती रादिका स्रीक्रिष्ण के विरह में, स्रीक्रिष्ण के विरह में, अत्यंत दुखी हैं तो रादिका के विरह रूप का वर्डन किया गया है, करूर रत है, खड़ी बोली है, और अलंकार जो है, इसमें जो है, उप्मा अलंकार है, अनुप्राश अलंकार है, इस प्रकार काब्डेगत सौंदर इभी समझ में आ गया होगा और जितना मतलब पद्य हम पढ़ा रहे हैं, बता रहे हैं, उसका आप लोग संदर्व सहीत, संदर्व सहीत, उसका व्याख्या आप लोग जरूर करते रहेंगे, और फिर जब हमसे मिलने पर, वो सारे अर्थ जो है, हम उसको देख लेंगे, चेक कर देंगे, इसके बाद ज जाने का प्रयातने करेंगे, धन्यवाद